सब्सक्राइब किजिए टेक्निकल देव चैनल को बिलकुल ख्री में और उसके साथ बेल आइकोन को दबाईए ताकि आपको तुर्णाद नोटिफिकेसन मिल जाए हलो दोस्तों कैसे हुँ आप पिछली एक वीडियो में मैं आपको गूगल की ओफिशल एप के उपर एक रिवीव दिखाया था जिसका नाम था गूगल गो और इस वीडियो में भी आपको एक और गूगल की आप्लिकेसन के बड़े में बताऊंगा जो भी इसी महिने में लॉ हुई थी ओके चली एप वीडियो को स्टार्ट करते हैं है हलो दोस्तों मैं हूँ देव टेक्निकेल देव यूटूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है तो यहां पर मैं जिस एप के बड़े में बताऊंगा वह एक स्पेस क्लिनर रहते हैं वह से तो आपको प्लेश्ट लगता है ओके लेकिन आज से यह जंजट खतम क्योंकि गुगुल ही आपके लिए लेकर आया एक स्पेस क्लिनर एप और गुल को तो हम सब 100% करते हैं क्योंकि गुगल का ऑपरोटिंग सिस्टेम हम सब यहां पर यूज़ कर रहे हैं और ऑपरोटिंग निश्टेम और क्लिनिंग ही नहीं यहां पर आपको इस एप के द्वारा और भी बहुत कुछ मिल जाएगा यूज़ करने के लिए ओके तो चलिए पहले आपको इंस्टाल कर लेते हैं तो डाउनलोड लिंग आपको डेस्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा या फीड आप प्ले स्टोर में ज लाउन्च हुई है डिसेंबर में ओके चलिए पहले से इंस्टाल कर लेते हैं ओके तो यहां पर आप देख सकते हैं इस तरका इंटरफरेस आपको देखने को मिलेगा ओके तो आगर आपका स्टोरेज इंस दिखाता है तो इस एप के दोड़ा आप स्टोरेज क्लीन कर सकते हैं इस छstr. नहीं है क्योंकि मैं यहां पर इंस्टाल नहीं है क्योंकि में यहां पर इंटरफरेज को यूज करता हूं और शेंक्वाज यहां पर category के रूम में divide हो जाता है is a recorder का एक category यहां पर हो चुका है जहां पर मैं skin recording करता हूं M.I.U.I. media, versa media, hike media, then यहां पर देखिए find unused app अगर आप किसी app को बहुत दिने से use नहीं कर रहे हो तो उस app को भी यहां से search करके आप delete कर सकते हैं then temporary app files, download files, large files इस तरह का category में divide हो जाएगा then यहां पर free app space कर सकते हैं इसके उपर tap करके भी जिससे आप delete करना चाहते हैं कर सकते हैं ओके और यहां पर settings का option आपको मिलेगा यहां पर देखिए settings के अंदर notification settings अगर आपका storage low हो जाता है देन आपको notification मिलेगा देन unused app अगर आप 30 दिस तक एक app को use नहीं करते हो तो यहां पर आपको notification भी मिल जाएगा then download files का आपको notification मिलेगा large media folders का option आपको यहां पर मिलेगा then duplicate files का भी option यहां पर आपको मिल जाएगा और यहां पर देखिए और आप किसी file को search काना चाहते हैं देखना चाहते हैं file manager के तरफ इस तरह का option भी आपको यहां पर मिल जाएगा क्योंकि यहां पर files का भी option आपको मिल जाता है downloads, receive file app, images, videos, audios, documents एक एक particular में जाकि आप देख सकते हैं apps के अंदर install app and app installer option आ रहा है देन image के अंदर आपको बहुत सरे category मिलेगा जैसे all zero का मतलब memory storage, download, whatsapp, screenshot, camera इस तरह का option आपको यहां पर मिल जायाएगा देन video के अंदर भी आपको same मिलेगा, audio के अंदर आपको same ही मिलेगा, ठीक है और यहां पर एक और option आप देख सकते हैं, send and receive, और send and receive के लिए हम सब third party एक और अलग application यूज़ करते हैं जैसे sender है, share it है, इस तरह का app use करते हैं, लेकिन आपको इस ही आप में उस तरह का option मिल जाता है, एक ही आपको बहुत कुछ और करने का option मिल जाता है, तो यहां पर जो आप data या feed image या feed video receive करेंगे, यहां पर receive के अंदर मिल जायाएगा तो एक ही आप में आपको बहुत कुछ करने का option मिल जाता है, चाहे हो space cleaner हो, चाहे हो file explorer का काम हो, या फिर स्वेन and receive data हो, सब कुछ आपको एक ही application में मिल जाता है, ओके, तो दोस्तों उमीद करते हैं, आपको इस वीडियो पसंद आए, अगर पसंद आए तो प्लीज इसे like क स्यार कीजिए, और आगे चलती तरह का और भी लेटेर जान करी पाने के लिए मेरे चानल को सब्स्रेब करना मत भूलिए, तो मिलते हैं आगले वीडियो में, तब तक के लिए, बाबाई, जाहिन, बंदे मातरां